वेलकम स्टुजेंट्स इन दिक्षान्स एर्यूटिक स्वागत है दिक्षान्स एर्यूटिक के फ्लेट्फरम पर छात्रों बर्ग आठ के हिंदी विशाय में पार्ट सच्ची वीड़ता जिसके लेखक हैं सरदार पूर्ण सिंग कहानी दो पार्ट में विवाजित की गई है जिसके क्योंकि यह कहानी बरी कहानी है आप जानते ही हैं कि एक पार्ट पहला पार्ट आप लोग पर चुके हैं फिर भी मैं एक बार रिकेप करता हूँ पिछले पार्ट के पिछले गद्यांस का छत्रों सच्चे भीर की पहचान कराते हुए लेखक पुर्ण सिंग जी करते हैं कि सच्चावीर कौन है सच्चावीर वह है जो निडर रहता है वह है जो परकारी होता है सच्चावीर वह है जो दुसरे के दिलों पर राज करता है अपने प्रजातंतर के दिलों पर राज करता है यूं कहें तो एक राजा की परिवासा को परिवासित करते हुए उन्होंने दिखाया कि अर्थ प्रतंबल राज का दूजा सेना सक्ती एक राजा का प्रतम बल जो होता है वह अर्थ होता है धन आसवाब दौलत दूजा उसका जो बल होता है वो सेना सक्ती होती है उसके सैनिक अगर मजबूत हैं उनके इरादे मजबूत हैं तो वह राजा का बल होता है अर्थ प्रतंबल राज का दूजा सेना सकती तीजा बल सुक प्रजा का और प्रजा अगर सुक में जीवन बतीद कर रही है तो यह राजा का बल है और चोथा सेवक भक्ती और तब चोथा यह बल होता है कि राजा स्वयम को कभी भी राजा न माने वह स्वयम को सिवक माने वह राजा की परिभासा अर्थात सरदार नहीं चोकीदार हूँ यह होता है इसमें इस पार्ट के अंतरगत अलेखक ने बताया है कि एक गुलाम कैदी था जो बादसा के कहने पर कि तुम्हें मैं जान से मार सकता हूँ इतनी मेरी चमता है तुम क्या कर सकते हो उसने कहा कि मैं फिर भी तुमारी आधिनता स्विकार नहीं करूँगा और यह बात कहते ही दुनिया के तमाम बादसाओं के हद को उसने दिखला दिया कि आप कर ही क्या सकते हो आप मेरा जान ले सकते हैं लेकिन मैं फिर भी अगर तुम्हें अपना राजा न मानू तो कैसे भला अपना मनू आ सकते हो कूल मिलाके लेकिन उसमें यह सिद्ध करने की कोशिस की है कि राजा वो नहीं जो बंदूक और गोली से हुकूमत करता हो राजा वो है जो प्रेम सानुभूती और दिल पर राज करता हो लोगों के अपनी बोली से राज करता हूँ आए चात्रों आगे इस पार्ट में कुछ मुख्य बिंदूएं हैं जिने उदारनात हम देखते चलते हैं एक भेर चराने वाली और सतोगुन में डुबी हुई यूती कन्या के दिल में जोस आते ही फ्रांस एक भारी सिकत से बच गया एक चरवाहन थी जो भेर चराती थी फ्रांस में फ्रांस के बाहर और फ्रांस में बुखमरी की इस्तिती चाई हुई थी वैसी इस्तिती में सिर्फ और चारों तरब से गिरा हुआ था जिसमन सैनिकों से कुछ समय उसके जजबात जो थे वह सतो गुन में दुबीवी अर्थात सत्य के गुन की धारक थी वह जुवती कन्या के दिल में जब जोस आया तो फ्रांस एक भारी सिकस्ट से बच गया फ्रांस अपने आस्तितु को बचाने में सफल हो गया यह देश की एक नागरिक एक सच्चे वीर की इतनी बड़ी छमता होती है कि वह अपने पूरे देश को बचा सकता है अपने देश में इस भारत में तो ऐसे कई नाम हैं पूरी लिष्ट है सुची है करते करते साम हो जाएगी ऐसे वीरों की कई ऐसे जो जिनके वीरगा थाएं कहते जबान नहीं थकता सुबह से साम हो जाएगी वह बंद नहीं होता ऐसे कई वीर हुए हैं और उस देश के हम वात्सी हैं जिस देश में वीर्टा परम भेय माना जाता है वह भारत ही को अपने आपको हर घरी और हर पल महान बनाने का नाम वीर्टा है महान बताने का नहीं महान बनाने का और महान बनाने का यानि कि किसी कार्ज को हम बेटर तरीके से कितने बेटर तरीके से करते हैं वही हमारी मानता सिद्ध करता है और वही हमारे बीरता सिद्ध करता है वीर अपने कारणामों को अपने दिंचरिया में लिखते ही नहीं दरक्त जमीन से रस ग्रहन करने में लगा रहता है मने वीर अपने कारणामों को अपने लेखनी से नहीं बलकि अपने कर्मों से लिखते है और उदारन देते हैं लेकर दरक्त का दरक्त अर्थात विक्ष दरक्त तो जमी से रस ग्रहन करने में लगा रहता है उसे यह ख्याल ही नहीं होता कि मुझे में कितने फल और लगेंगे और कब लगेंगे यह विक्ष को यह पता नहीं होता कि मुझे में फल भी लगेंगे वो तो जमिन से नमी लेते रखता है और उससे अपने आपो सिंचित कर फल प्रदान करता है यह नहीं देखता कि उसके कितने फल लगते हैं और कब तक लगते हैं उसका काम तो अपने आप को सत्य में रखना सत्य को अपने अंदर कूट-कूट कर भरना है और अंदर ही अंदर बढ़ना है उसे उस चिंता से क्या मतलब है कि कौन मेरा फल खाएगा यह मैंने कितने लोगों को फल दिये यह फल की चिंता नहीं करते हैं वीर जो होते हैं वो अपने कर्म को ध्यान में रख करके अपने समस्त कार्जों को करते हैं वो अप फल की चिंता लेकर के कार्ज नहीं किया करते हैं कि मैं यह करूंगा तो ऐसा होगा मैं मानिये चात्रों यह तो हमारे देश में कई कभियों कहानिकारों द्वारा आलोचनाएं होती रहती हैं आलोचक भी हैं हमारे देश में और अधिकानस्त ता या तो किसी नेता का किसी अविनेता की पड़ी चर्चा के अंतरगत उनकी आलोचना करते रहते हैं लेकिन हमारे जो नेता हैं उनकी आलोचना के अंतरगत यह देखा जाता है कि चुनाओ जीतने के लिए वह हर तरह के हर गंटे अपनाने रहते हैं लेकिन इसमें सिर्फ उनकी स्वार्चता ही नहींत होती है, परमार्चता कहीं दर्शित नहीं होती, अता वह नेता कालाने जुग्य नहीं, वह तो वीर भी नहीं, क्योंकि वह डरवा करके, डरा करके, धमका करके, अगर अपना उल्लू सिधा करते हैं, अपना काम निकालते है तो वो निशंदे वीर नहीं अवीर या स्वार्थी कहे जाते हैं आईए अगले पंक्ति को देखें विर्टा का विकास नहना प्रकार से होता है विर्टा का विकास एक प्रकार से नहीं कई प्रकार से होता है कभी तो उसका विकास लरने मरने में खून बहाने में तलवार टाप के सामने जान गवाने में होता है तो कभी साहित्य और संगीत की विर्था किलती है कभी जीवन के गुड तत्व और सत्य की तलास में बुद्ध जैसे देवता वीर हो जाते है छात्रों साहित्य की विर्था क्या जलकाती है मैतली सरंगुप्त जी की एक कविता है कि विचार लो की मर्त हो ना मिर्तु से डरो कभी या विचार लो की मर्ना तो है ही तो मिर्तु से क्या डरना विचार लो की मर्त हो ना मिर्तु से डरो कभी मरो परंत यो मरो की याद जो करे सबी मरा नहीं वही कि जो जियाना आपके लिए मने अपने आपके लिए जो जीता नहीं वह कभी नहीं मरता मरा नहीं वही कि जो जियाना आपके लिए वही पसु प्रभीर्थी है जो आप आप ही चरे वही पसु की प्रभीर्थी है वह पसुता है जो स्वेम के लिए कार्ज करे परुपकारी नहीं परमार्थी नहीं वह तो स्वार्थी होता है वह मनुष्य काहलाने की जुग्यता नहीं रखता है माखनलाल चत्रवेदी जी की वीद गाथा के अंतरगत एक है एक फूल की एक पुस्प की अविलासा चाहा नहीं मैं सुर्बाला के गहनों में गुथा जाऊं चाहा नहीं मैं तेमी माला के विध प्रानी को लल्चाऊं चाहा नहीं मैं देवों के सीस पर चड़ अपने भागे पर इठलाऊं तो क्या चाह है उस पुस्त की तो चाह प्रकट करता है पुस्त कि मुझे तोर लेना बन माली है बन के माली तुम मुझे तोर लेना और मुझे तोर लेना बन माली उस पत पर तुम देना फेक मात्र भुमी पर सीस चड़ाने जिस पत जाएं बीर अने जिस पत से होकर बुजरते हैं वो बीर जो अपनी मातर भूमी की रक्षा के लिए अपने प्रानों की बलिदानी देने जा रहे हो उनके पत पर फेक देना तनिक उनके पाउं से कुचल कर मैं अपने आपको परमार्थी माल लूँगा मैं अगर उनके पाउं किसी कारण से नंगे हैं तो उन्हें तोरी सितल्था प्रदान करते हैं मुझे खुसी होगी, मुझे यह चा नहीं कि मैं किसी के गले में पढ़की उतराउं देवों के सीर पर चर्की उतराउं ये वास्तों में विर्टा की पहचान उसे से होती है वीर वो नहीं जो स्वार्थता को दरसाते हैं विर्था हमेशा निराली और नई होती है विर्था कभी पुरानी नहीं होती है नयापन भी विर्था का एक खास अंग है विर्था की कभी नकल नहीं हो सकती जैसे मन की प्रसंता कभी उधार नहीं ले सकता मन की प्रसंता यह न बजार में बिखती है नहीं उधार ली जा सकती है किसी से मन की प्रसंता तो प्राकिर्टिक होती है जो स्वयम की संतुष्टी से प्राप्त होती है और निशंदे है एक मनुस्य के कर्म ही उसे संतुष्टी प्रदान कर सकते हैं आने था इस दरापर कोई और अन्य नहीं जो उसकी संतुष्टी को प्रदान कर सके उसे संतुष्ट कर सके संतुष्टी उसे प्राकृतिक तोर तरीके से उसे अपने कर्म के साथ ही प्राप्त हो सकती है उसका मन सबका मन हो जाता है वीर पुरुस का दिल सबका दिल हो जाता है उसका मन सबका मन हो जाता है उसके विचार सबके विचार हो जाते है सबके संकल्प उसके संकल्प हो जाते है उसका बल सबका बल हो जाता है वह सबका और सब उसके हो जाते हैं वीर ऐसे होते हैं जो चलते हैं तो अकेले दिखते हैं लेकिन पीछे नम उरने के बावजूद भी सैलाव उमर परता है वीर अपने अगाध प्रेम के साथ अपने अगाद वीर्था के साथ वह दम्भ को नहीं पालते वह तो दम्भ का नास करने वाले होते वीरों के बनाने के करकाने नहीं होते ये तो स्वेम से विक्सित होते हैं वे तो देवदार के दरक्तों, देवदार के पेरों की तरह जीवन के अरण्य का अर्थ होता है वन जीवन के अरण्य में वन में खुद वखुद पैदा होते हैं और बिना किसी के पानी दिये, बिना किसी के दूद पिलाए बिना किसी के हाथ लगाए तैयार होते हैं दुनिया के मैदान में अचानक ही सामने आकर वे खरे हो जाते हैं उनका सारा जीवन अंदर यंदर होते हैं बाहर तो जवारात की खानों की उपरी जमी की तरह कुछ भी दृष्टी में नहीं आता वीर की जिन्दगी मुश्कल से कभी कभी बाहर नजर आती है वीर कभी अपने आप को दर्साता नहीं कि मैं वीर हूँ कभी बखान नहीं करता कि मैंने ये किया वो किया वो किया वैसे किया कभी किसी को दिखाने की खुशिस की नहीं करता इसलिए तो वीर को कोई जन्म नहीं देता, वीर स्वयम से जन्म लेता है, देवदार के विक्ष की तरह, आएए छात्रों, वह लाल गुदरियों के भीतर चिपा रहता है, गुदरिया, अर्थात कपरे, फटे पुडाने, जो कपरे होते हैं, उनको गुदरी कहा जाता है, वह लाल गुदरियों के भीतर चिपा रहता है, कंदराओं में, छोटी-छोटी जोपरियों में, बरे-बरे भीर महात्मा चिपे रहते हैं, वो लोग दुनिया को दिखाते नहीं, न दुनिया के सामने आना चाहते हैं, पुस्तकों और अकबारों को पढ़ने से, या विद्वा ब्याखानों को सुनने से तो बस ड्राइंग हॉल के बीर पैदा होते हैं, कह रहे हैं लेका कि फुस्तक में बीरता की गाता पढ़ने वाले, अकबारों से बीरता की गाता गाने वाले, ये सिर्फ ड्राइंग हॉल के बीर होते हैं, बीर वास्तों में तो वो होते हैं, जो आ बेचारी भी दुनिया की बनावट और लिखावट के मुखोलों के लिए नहीं जीते हैं तो किसके लिए जीते हैं वो बनावट के लिए या किसी के लिखने के लिए नहीं जीते हैं वह तो कर्म में विश्वास रखते हैं और अपने कट्ब निभाने में विश्वास रखते ह मर्यम का लाडला मर्यम कौन? इश्यू की मा मर्यम का लाडला लाडला पुट्र को कहा जाता है ask jam अपने मद में मतवाला और अपने आप को साहंसा हकीकी कहने वाला किशा मसी क्या उससमय कमजोर मालूम होता है जब सलीप उठा कर कभी कभी गिर्टा कभी जख्मी होता है और कभी बेहोस हो जाता है कोई पत्थर मारता है कोई धेला मारता है और कोई थुकता है किसके उपर मरियम के लाडले पर कभी जख्मी होता है और कभी बेहोस हो जाता है मगर उस मर्द का दिल नहीं हिलता कुछ चुद्र हिदय और कायर होता तो कोई चुद्र हिदय या कायर होता तो अपनी बातसाहत के बल की गुथियां खोल देता और संभव है कि एक निगाह से उस सल्तनत के तक्थे को उलट देता और मुसीबत को टाल देता परनतु जिसको हम मुसीबत जानते हैं उसी को वह मखाल समझता है वह मुसीबत नहीं समझता है उसे मजाग समझता है और उनके लिए यह बातें कही गई थी सीली उपर सेज प्याकी सीली उपर सेज पिया की सोने दो मीटा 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 मीटे है आती अर्था सीली उपर सेज पिया की जो सीली उसे उन्हें बांध दी गई थी क्रॉस मार्क जिस पर इसा को बांध दिया गया था बरे-बरे काटी से छिद्र कर दिया गया था उनके हाथ और पाउं में उनको ठोक दिया गया था उस कील में और उसमें कहा जा रहा है उनके लिए लेख़क द्वारा कि सीली उपर सेज पिया की पिया अतात इस्वर देवदुत सोने दो मीठा मीठा निंद है आत्मी अमर इशा को भला दुनिया के विशेविकार में गर्क लोग क्या समझ सकते हैं गर्क अठात गिरे हुए जो नीच किस्मिके लोग वो उनकी महांता नहीं समझ सकते हैं लेकर कहते हैं अगले पुंती में कि अगर चार चिरिया मुझे फासी का हुक्म सुना दे और मैं उसे सुनकर रो दूँ या डर जाओं तो मेरा गवरो चिरिया से भी कम हो जाए है जैसे चिरिया मुझे फासी दे कर उर गई वैसे ही बादसा और बादसाते आज खाक में मिल गई सच्च मुच ही वह छोटा सा लोगों का सच्चा बादसा है चिरियों और जानवरों की कचहरियों के फैसले से जो डर्ते या मरते हैं वे मनुष्य नहीं सकते चिरियों या जनवरों का आर्थी है कि जो स्वार्थी व्यक्तियों के कचहरियों उनके समझावतों से जो डढ़ते हैं वह मनुष्य नहीं होते हैं मनुष्य तो वह होते हैं जो वीर होते हैं और वीर वह होते हैं जो अपनी बादसात खुद जीते हैं राजा जी ने जहर के प्याले से मीरा बाई को डराना चाहा, मीरा बाई जिनके पती का देहांत हो गया, राजवारे परिवार से आती थी, लेकिन उनके ही परिवार वाले कुछ लोग उन्हें मृतू देना चाहते थे उन्हें मार देना चाहते थे उन्होंने जहर का प्याला उन्हें दिया लेकिन उसे उन्होंने इश्वर का पसाद मान कर पी लिया और उन्हें कुछ नहीं हुआ मगर वह वारी सच्चाई मीरा ने इस जहर को भी अम्रित मान कर पी लिया वह सेर और हाथी के सामने गई उसे सेर और हाथी के पास भेज़ दिया गया था मगर वह रे प्रेम मस्त हाथी और सेर ने देवी के चर्णों की धूल को अपने मस्तक पर लगा लिया नहीं मार पाये था आत्में विश्वास था उस वीरांगना में और अपना रास्ता लिया इस रास्ते बीर पुरुष आगे नहीं पीछे जाते हैं अंदर ध्यान करते हैं मरते नहीं मारते नहीं मरते हैं वीर क्या तीन के बरतन की तरह जट गरम और जट थंडा हो जाते हैं नहीं ये तो धीर और गंभीर होते हैं या जल्दी गरम नहीं हो सकते हैं चाहे कुछ भी हो जाए उनकी गरमी नहीं दिखती सदियों नीचे आग जलती रहे तो भी सायद ही गरम हो और हजारों वर्फ जमती रहे उनके उपर तो भी क्या मजाल जो उनकी उसकी बानी तक ठंडी हो जाए उसे खुद गरम और सद होने से क्या मतलब मतलब उसको दिन दुनिया और संसारिक भोग विलास से उसे मतलब नहीं रहता उसे तो अपने कर्तब से मतलब रहता है अथा वीर जो कर्तबे निष्ट होते हैं वह होते हैं जब कभी वीरों का हाल सुनते हैं तब हमारे अंदर भी बिर्ता की लहर उठती है और बिर्ता का रंध्ट शड़ जाता है परन्तु उश्चिरस्थाई वो अच्छी रस्थाई नहीं होता इसका कारण सिर्फ यही है कि हम में वितरी दृता का मलवा नहीं होता हम सिर्फ ख्याली माल उसके दिखलाने के लिए बनाना चाहते हैं अठाथ जब भी हम बीरों की गाथाएं सुनते हैं तो हमारे अंदर एक विर्था जाग उठती है पनप उठती है और हम स्वयम को भी उसी मार्ग दर्शन पर लेकर चलना चाहते हैं हम भी वो से बीर लगते हैं कई छात्र फिल्में देख करके अपने आपको उस हीरो से कम नहीं समझते हैं वैस वो छनिक होता है वो पल भर के लिए होता है फिर तनिक समय के बाद वहननस दीर तीन के वरतन का सभाव छोड़कर तीन के वरतन का सभाव छोड़कर अपने जीवन के केंद्र में निवास करो लेखक क्या कहते हैं ध्यान देने की बात है कि टीन के वर्तन का स्वभाव छोड़ कर टीन का वर्तन अठात जो तनिक सी लौ मिलने से आग की गरम हो जाना और पुना ठंडक प्रात होने पर तुरंत ठंडा हो जाना इससे निब्रित हो करके इससे बाहर निकलने की बात कर रहे हैं कि टीन के वर्तन का स्वभाव छोड़ कर अपने जीवन के केंद्र में निवास करो जीवन का केंद्र अर्थात अपने घिर्दय में निवास करो और सच्चाई की चट्टान पर द्रिद्धा से खरे हो जाओ अपनी जिन्दगी किसी और के हवाले करो ताकि जिन्दगी को बचाने की कोशिसों में समय जाया ना हो सके अपनी जिन्दगी की बारे में स्युम ना सुचकर दुसरों के बारे में सुचने में अपना कर्तब्य करना चाहिए ताकि और जब आप इस तरह से कर्तब ये करने लगेंगे जब परमार्त और प्रुपकार की भावना लेकर करके कार्ज करने लगते हैं तो देखा जाता है आपके सुब्चिन तक बहुत ही हो जाते हैं जैसे बाहर ये देखिए ये गुरू नानक जी है गुरू नानक देव कवीर दास जी ये लोग स्योयम की बारे में कभी नहीं सोचे ये तो परमार्त तक ही परिचय पहचान बन गए बाहर की सता को छोड़कर जीवन के अंदर की तहो में घुच जाओ तब नहीं रंग खुलेंगे नफरत और दुए दृष्टी छोड़ो रोना छूट जाएगा याँए जो जीवन में लगतार रोने वाली बात होती है मैं तो ये नहीं कर पा रहा हूं उससे ये नहीं हो रहा है यह सब नहीं हो पाएगा, यह सब छूट जाएगा, प्रेम और आनंद से काम लो, सांती की वर्सा होने लगेगी और दुखरे तुर हो जाएगी, जो भी काम करें, प्रेम से करें, आनंद से करें, काम को कार्ज के हिसाब से करें, उसके तरीके से करें, निशन्दे कभी भी रो में हसते रहेंगे एक प्राकृतिक मुश्म राहत आपका इंतिजार कर रही है जीवन के तत्तो का अनुभाव करके चुप हो जाओ धीर और गंभीर हो जाना चाहिए धीर गंभीर तभी हम बन सकते हैं जब जीवन के मुल तत्वों के बारे में हम जान लें वीरों की फकीरों की पीरों की या कूक है कूक अर्थात उनक्या ही ये कहा गया कतन है हटो पीछे, अब अपने अंधर जाओ यानि दुनिया को बाहर के दृष्टिकोन तो नहीं है अपने स्वियं को पहचाने की दिष्टिकोन अपनाने की बात कही जा रही है अपने आपको देखो दुनिया और की और हो जाएगी अपनी आत्मिक उन्नती करो कवीदास जी की एक वानी है एक साखी है क्या है कि जब मैं था तब हरी नहीं जब हरी मिले तो मैं नहीं सब अधियारा मिट गया जब दीपक देखिया माही अर्थात मैं अर्थात अहम अहंकार जो जब तक हमारे अंदर रहेगा तब तक कल्यान निसंदे हो नहीं सकता अंकार से दूर हटो अंकार की प्रविर्टी को छोड़ना अंकार छुट जाएगा अहम की भावना कि मैं मुझे पहचानने की भावना हो मैं अपने अंदर जहांकूं अपने अंदर आप जहांकेंगे तो अपने आपको पहचान लेंगे और निसंदे मन ही वह मंदिर है जहां इश्वर का वास होता है इश्वर का वास हमारे विश्वास में होता है और इश्वर का वास अगर विश्वास में होता है तो निशंदे अपने अंदर जाकने पर इस्वरदर्शन होगा और उस इस्वरदर्शन के बाद आप देखेंगे तो दुनिया और की और हो जाएगी अपनी आत्मिक उन्नती करना चाहिए और तब हमारा आत्मिक उन्नती होता है आसा करते हैं छात्रों आपको वीर्ता की यह पहचान वीर्ड बनने का यह तरीका शंदे बहुत ही प्रभावित किया होगा और आप में देखिएगा एक बार जब आप इसे देखे हैं सुने हैं समझे हैं तो आपके जीवन पर इसका प्रभाव होगा और उससे प्रभावित होकर आपका जीवन निसंदे बदलेगा इसे अपने जीवन में उतारना चाहिए इसे अपने जीवन के उन सभी मुल्यों पर अधारभूत हिकाई के तरह रखना चाहिए जिससे हमारा जीवन सफल और सुफल हो जाए जब सफल होगा तो निसंदे सुफ करता है कि परुपकार करो चाहे आप जिस धर्म के अंतरगत देखें यही बातें आती हैं कि दुस्रों का सहयोग सेवा सतकार की भावना लिए हुए दुनिया में परुपकार करो तरवर फल नहीं खाते हैं सरवर पियत नपान कहीं रहीं संपती सचें जाग सुजान संपती का संचय सुजान व्यक्ती दुसरे के हित के लिए करते हैं जिस प्रकार से तरवर अर्थात बिक्ष अपना फल स्यम नहीं खाता बिक्ष की डालिया जुक जाती हैं फल दायक बिक्षों की और हम उस पर इट चला के मारते हैं आम तोरने के लिए कई मारने से उसकी टहनिया घायल हो जाती है वह घायल हो जाता है पुनतया फिर भी मीठी फल देता है खाने को बीर तो ऐसे होते हैं जो सदैव ही दुसरों का उपकार चाहते हैं चाहे उनके उपर जितना ही उनका तिरसकार क्यों नहों दुनिया से समाज से वह उपकार ही सदैव चाहते हैं वह तिरसकार नहीं चाहते क्योंकि उनके हिदय में द्वेस इर्षया की भावना नहीं होती वह तो स्वेम को पहचानते हैं वह इन चोटी-चोटी बातों में अपने आपको विलक नहीं करते हैं आसा करते हैं चात्रों आपनों को यह वीडियो बहुत अच्छा स्वास है मन में अगर एक सिक्षक अपने चात्रों पर इतना भी स्वास न करे तो किसकी उपर करे आपका दिन मंगल मैं हो धन्यवाद